हरिद्वार में अस्थी कलश यात्रा जारी है अटल बिहारी वाजपई की और उसी पर ABP निउस पर आप ये बड़ी कवरिज देख रहे हैं हरिद्वार से हर तस्वीर सीधी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं और ये देखिए ये आप देख सकते हैं तस्वीर जो कलश यात्रा उहां पर जारी है एक पड़ी सी तस्वीर नज़र आ रही है अटल बिहारी वाजपई की जिस पर लिखा है शत शत नमन और आप देख रहे हैं कि अंध्रिय करहिमंतरी रादनाथ सिंग के अलावा अमित शाह बीजेपी के रास्तिया ध्यक्ष उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदित नाथ और तरवेंदर सिंग रावद उत्तरा खंड के मुख्यमंतरी भी इस अस्थी कलश यात्रा क जुड़े हुए हैं पंडित जी आप खुद भी रह चुके हैं हरिद्वार में लंबे वक्त तक क्या इस मार्ग के बारे में आप बताएंगे जहां से इस वक्त यह यात्रा गुजर रही है कणकण में संकर हैं चारो और गंगा का वास्पित जल है अगर ओस भी पढ़ती है तो गंगा की जल की ही किरण बिंदुएं उसमें पढ़ती हैं इसलिए हरिद्वार में तो चलते फिरती हुए भी अगर आप गंगा तक नहीं भी पहुंच रहे हो तो जो गंगा के वाश्पित कणे हैं वहे मुक्तिदाईनी बन जाती हैं हवे आपने मारका कहा हमार यहां पूरे देश में भारत वर्ष में साथ पुरियों का वर्णन है मोक्षिदाईनी अयोध्या मुथ्या माया काशी कांची अवंति का पुरी द्वारा वती गेया सब्तिता मोक्षिदाई का साथ पुरिया हैं अयोध्या मुथ्या मुथ्या माया जहां भी यह चल है बसा है पांच पुरियां हरिद्वार में भी अभी जो अस्तिक अलस चल रहा है जौलापुर तो पहले किनारे हो गया साइट से वह पार करने के बाद यह रानिपुर छेत्र से भी आगे बढ़ चुकी है अब मायापुरी छेत्र है जो मुखे रूप से जह दशनाम सन्याशियों के यहां अखाड़े हैं बहराग्यों के अखाड़े हैं हरिद्वार छेत्र में और हरके पेड़े के पाक kamera अभी धाम है इस प्रकार से अभी हरिद्वार की हर्दवार के हमारे जो ब्रह्म सरोवर के और ब्रह्म कुंड के और यात्रा बढ़ यह जो हमारा जो सिमूर्ति का छेत्र है सिमूर्ति से आगे ललतारपूल जहां आपके भीया दिखारते प्रेस क्लप की और से वहां पर तैयारियां की गई है हर्दवार प्रेस क्लप की औ पुल आएगा, उसके बाद कोतवाली आएगी, कोतवाली के बाद मोती बाजार की दक्षण भाग होते हैं, उदर मंसा देवी की तठ पर, मंसा देवी की वहीं चे मंसा की पहाड़ियां शुरू हो जाती हैं, पूरब में नील धारा के रूप में गंगा बहर है जहां पर भगवान सती, जहां पर भगवती सती ने अपनो सरीर देहत्याक किया था, दक्षिप की कन्या, फिर वो पार्वती रूप मा उतरित हुए हैं, कालिदास ने तो यहां तक भी कह दिया हरिद्वार के लिए, जहनो कन्या सगरतनिया स्वर्ग सोपान पंक्ती, माने स्वर्ग क स्वर्ग की सीड़ी हे हरिद्वार को बताया गया है, बिल्कुल, स्वर्ग की सीड़ी भी हरिद्वार को कहते हैं, और हम देख भी पा रहे हैं इन तस्वीरों में, किस तरीके से बड़ी संख्या में लोग उहां पर मौजूद हैं, अटल विहारी वाजपी को चाहने वाले लगतार पुष्प वर्षा करते हुए, हम सीधे हर्की पैड़ी अब चलते हैं, रक्षित सिंग हमारे साथ वहां से जूड़ा हैं, रक्षित, जैसा कि हम देख पा रहे हैं, जो अस्थी कला श्यात्रा मार्ग हैं, वहां पर भाव विहवल लोग हो रहे हैं, भाव भिनी श बहुत देर से जो लोग हैं वो ठम गए हैं, वो लोग रुख गए हैं, तमाम ऐसे लोग हैं जो बहुत देर से रुके हुए हैं, उनका कहना है कि हम अटल जी को दिल्ली में आखरी विदाई नहीं दे पाए, तो हरिद्वार में ही सही, उनकी अस्तियों को हम नमन कर लेंगे दूर से और उस अपने महानेता को श्रद्धांजली दे देंगे और आप ये देखिए कि एक तस्वीर आपको दिखाता हूँ कि ये कावडिये जो हैं वो बहुत देर से रुके हुए हैं ये वो कावडिये हैं जो साल भर चलते हैं इने बहुत लंबी दूरियां तै करनी होती हैं लेकिन ये कावडिये यहाँ पर आकर रुक गए बैठ गए अपनी कावड कंदे पर लेकर खड़े हुए हैं क्योंकि कावड अगर एक बार कंदे पर रखली तो उसके बाद नहीं उतरती है कावड कावड कंदे पर है और सामने की तरफ मंच सजा हुआ है अटल व्यारी वाजपेई की अस्थियां विसर्जित करने के लिए तब से इसी श्रद्धा के साथ इसी भाव के साथ तवाम ऐसे लोग हैं जो रुक गए हैं यहाँ पर हरकी पौडी पर और सिर्फ उनका मकसद यही है कि अपने इस महान नेता को एक बार अंतिम दर्शन कर लें इस ब्रह आदर भाव जैसा कि रक्षित ते दिखाया भी वो तस्वीरे आप देख पा रहे थे कावड़िये जो हां पहुंचे हैं वो वहीं पे खड़े हैं जसके तस और उन्हें इंतजार कि कब यह कलश यात्रा यहां पर पहुंचे रक्षित क्या पुछ को आपको कुछ जानकारी मिल पा रही है कि यात्रा कहां तक पहुंच गई है अखिलेश अभी ऐसी कोई जानकारी नहीं है कि कलश यात्रा कहां तक पहुंची क्योंकि लगातार मूव कर रही है बहुत स्लो स्पीड के साथ बड़ी संख्या में लोग जो हैं वो इखटा हो गए हैं और यह जो रास्त लिए लगाया गया है तमाम उत्राखंड और उत्तरप्रदेश के मंतरी जो हैं वो यहाँ पर पहुंचे हैं क्योंकि दोनों ही प्रदेशों के मुख्य मंतरी भी इस कलश यात्रा में शामिल हो रहे हैं खोद ग्रह मंतरी राजना सिंग आ रहे हैं इसके अलावा पार्टी अमिशा आ रहे हैं और अमिशा अगर पहुचते हैं तो जाहिड सी बात है कि नेताओं का जमावणा लगना लाजमी है और साथ-साथ वो भी तब जब ये अन्तिम्यात्र कहें एक तरीके से अटल जी की जो अस्तियां है वो विसरजित होनी है तो खुद कितनी पार्टी में उ ठोक कर दावा करती है कि हम दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बन गए तो जाहिड सी बात है इतना महान व्यक्तित वी इतना विराट व्यक्तित वाला व्यक्ति की जब अस्तियां गंगा में प्रवाहित होनी है तो हर कोई आखरी बार यहां पर नमन करने के लिए उनको प दरजन का जो कार्यक्रम है वो देखने के लिए कावणियों की तस्वीर आप फिर देख लीजिए एक बार देखिए लगातार खड़े हुएं कंदे पर कावण आपको नजर आएगी जो इस बात का सबूत है इस बात की तस्दीक करती है कि लोगों में अटल व्यारी है और खड़ा हुआ है यहाँ पर तो जाहिर सी बात है कि कितना महान उनका व्यक्तित्व था उसी को यह तस्वीर दर्शाती है ब्रहम कुर्ण पर अब इंतजार है कि किस पल जो कलश यात्रा है वो यहाँ पर पहुचे कलश पहुचे तमाम मंत्रोचारण के बीच हिंदू रीती रिवाजों के अनुसार जो है यहाँ पर अस्थी विसर्जन होगा और एक तरीके से कहें तो सिर्फ उसके बाद में बतेंगी जो हम लोगों के बीच में बचेंगी वो अटल जी की वो यादे बचेंगी उनकी वो कविताएं बचेंगी क्योंकि उनका शरीर तो पहले यही जलकर एक तरीके से राक हो चुका है लेकिन अस्तिया विल्कुल और देखिए रक्षित बहुत कम ऐसा देखने को मिलता है कि किसी राजनेता के पुरती इसकदर लोगों में शद्धा हो लोगों का जब हुजूम उमर पड़े उन्हें शद्धांजली देने के लिए अंत हरकी पैड़ी पहुंचने में कितना और वक्त लग सकता है लेकिन जिस तरीके से सरकों पर लोग जुटे हुए है इस वज़े से थोड़ा साज है जो स्पीड है वो धीरे हो गई है क्योंकि हर कोई अंतिम दर्शन करना चाहता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आटल जी से पूरा नहीं हुआ लेकिन शायद उनों और विस तरह से सोचा रही होगा कि आटल जी सामने तू हैंगे लेकिन फिर्फ उनकी अस्तिया होंगी उनका शरीर भी नहीं होगा लेकिन फिर भी जो लोग जोते हुए है शद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं कि और सी अध्य हमेद पर यहां परूंगा उसके बाद लोग होट्रों से निकल करके सब्सक्राइब करें हो गए हैं रिल्वेस्टेशन के बाहर खड़े हैं दुकानों के बाहर खड़े हैं तो कुछ इस तरीके से शद्धा सुमन और यह एक अटल जी का जो विक्तित है उसको भी दर्शाता है कि आ जादा बड़ा और एक दूसी तस्किर में आपको और जिक्र करना चाहूंगा अमूमन इस तरीके सांगे हैं कि दक्ष्ण में जो राजनेता होते हैं उनके पीछ बीचे इस तरह की भीड होती है लेकिन उत्तर भारत में इस तरीके से किसी राजनता के पीछे तें उसके पा इस तरीके से लोग प्रियता बहुत कम ही देखने को ये चीजे मिलती हैं और देखिए जिस अस्थी कलश का बार बार हम जिक्र कर रहे हैं जब यह यात्रा शुरू हुई थी हम उसे पूरी तरीके से देख पा रहे थे लेकिन लोग इसकदर वहां पुश वर्शा कर रहे हैं क अस्थी कलश पूरी तरीके से अब ढ़कता हुआ नजर आ रहा है विकास भधौरिया भी इस बीच हमारे साथ जूर चुके हैं एवी पी न्यूस संबाद आता जो इस कलश यात्रा के साथ साथ चल रहे हैं विकास क्या देख पा रहे हैं इस वक्ता आप अब मैं कलश याता से आगे की तरफ निकलाया हूँ मैं इस वक्त हरकी पेड़ी शेत्र में हूँ और मैं आपको आसपास का नजरा दिखाता हूँ यहां पर चारो तरफ लोग बड़ी तादाद में खटा हैं हरकी पेड़ी के चारो तरफ ताकि वो जब अस्तियों का विसर अस्ति विसर्जन में शरीक हो सके शामिल हो सके अपने शद्धान जली दे सके रास्ति भर का जो नजारा है सड़क के दोनों तरफ लोग इखटा हैं हजारों की तादाद में बाजार बंद हैं बस टेंड के आसपास का बाजार जरूर खुला हुआ है क्योंकि बाहर से शद्धान जली देने के लिए हजारों लोग हाथ में अपनी अंजुरी में फूल भरे हुए हैं उन्होंने पुष्प की पंखुरियां भरी हुई है ताकि जब अटल जी का अस्ति कलश महां से गुजरे तो उसमें वो अपनी शद्धान जली उनको समारोपित कर पाएं और यह जो रास्ता है आपको मैं तस्वीरों में दिखाता हूं यहां पर भी आप देख सकते हैं कि लोग अपने घर की बालकनियों में सवार हैं आसपास जो गेट है इस गेट से केवल कुछी लोगों को भीतर आने की जाजात है उसके बाहर की तरफ सेक्रों लोग जमायत वो अचले एक डिड़ घंटे से कि अस्थिक अलश जब आतल विहारी वाजपई का यहां पहुंचेगा तो इसके दर्शन करेंगे और सद्धान जरी करेंगे जो हुजू में खटा हुआ है वो नजारा कुछ-कुछ वैसा तो नहीं है जैसा दिल्ली में था क्योंकि दिल्ली ए महां पर पहुंचना शुरू हो गए है गगन भेडी नारों के स्वार वंदे मातरम भारत माता की जय अटल विहारी अमर रहे इस तरह कि नारों के साथ यह लोग यह तो अमभिकास के पास दुबारा चले उससे पहले बार फिर से जो आपके सामने यह तस्वीर है आप देख करों लोग इन तस्वीरों में आप देखिए और यह हर की पैड़ी का दृष्ष्य है आपके सामने जाप पहले से ही लोग इंतजार में बैठे हुए हैं विकास विकास अगर आप मुझे सुन पा रहे हुँ तो जरा यह बताईए आपके आसपास भी हम देख पा रहे हैं कि वहाँ पहले से ही सैक्डों लोग नजर आ रहे हैं जो इंतजार कर रहे हैं कि कब ये कलश यात्रा यहाँ पर पहुँचे अनन्त यात्रा पर निकल चुके हैं सर्व प्रिये नेता अटल विहारी वाजपी और हम आपको लगतार हरिद्वार से सीधी तस्वीरे दिखा रहे हैं जो उनकी अस्थी कलश यात्रा जारी है उसमें देखिये किस तरीके से लोगों का हुजूम उमर पड़ा है बड़ी संख्या में लोगों की मौजूदगी जहां जहां से ये अस्थी कलश यात्रा गुजर रही है लोग वहां पर मौजूद है और हर की पैड़ी जहां तक इस यात्रा को आना है और उसके बाद यहां पर अस्थियां अटल विहारी वाजपी की विसर्दित की की वहां पर आप देखने किस तरीके का इंजाम किया गया है और आपको बतादे जो ताजा जानकारी मिल रही है किसी भी वक्त यह यात्रा यहां पर आकर खत्म हो जाएगी यानि जो अस्थी कलश है वो यहां पर पहुँच जाएगा और उसके बाद इसे यहां वसर्जित क देख पा रहे हैं और पहली तस्वीर उस यात्रा की तस्वीर खुद बीजेपी के राष्टिय अध्यक्ष अमित शाह इसमें मौजूद हैं और उसके अलावा केंद्रिय ग्रह मंत्री राजनाथ सिंग हैं और यही नहीं आपको बता दें कि योगी आदित नाथ से लेकर तरवेंद सिंग्रावत तक इसमें नसर आ रहे हैं और आपको सीधे हर की पैड़े लिए चलते हैं विकास भधादौरिया हमारे साथ लगातार होहां से जुड़े हुए हैं विकास जरा आसपास जो कुछ आप देख पा रहे हमारे दर्शकों तक भी वो चीज़ें पहुचाएं क्या देख पा रहे हैं आप किस तरह की वहाँ पर तैयारी की गई है इस अस्थिव सर्जन के लिए तो विकास से शायद हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है रक्षित सिंग भी हमारे साथ वहां से जुड़े हुए है रक्षित जी रक्षित आप क्या देख पा रहे हैं अपने आस पास इस वक्त चुकि खबर आ रही है कि ये कलश यात्रा यहां बस पहुँशने ही वाली है जी बिलकुल अकलेश किसी भी वक्त जो है कलश यात्रा यहां पर पहुँश जाएगी कलश वो कलश लेकर जिसमें पूर प्रदानमंत्री अटल वियारी वाजपेई जी की अस्तियां हैं तमाम जो तयारियां हैं वो भी यहां पर पूरी कर ली गई हैं पंडित आपको बैठे हुए नजर आएंगे क्योंकि पूरे हिंदू रिती रिवाज के साथ अस्तियों का विसरजन होगा और तमाम जो तयारियां हैं पूजा से जोड़ी हुई वो भी हो चुकी हैं और ये जो ब्रहमकुंड है ये सबसे प्रहमकुंड माना जाता है पूरी हर की पैडी पर और इसी लिए इसको चुना गया ब्रहमकुंड पर ये खासे इंतिजाम जो हैं वो उत्राकंड सरकार की तरफ से किये गए हैं इसके अलावा निताओं का जो जमावडा है वो लगना शुरू हो गया है तमाम नेता आपको खड़े हुए नजर आएंगे और नेताओं के लिए एक पूरी बैठने की अलग व्यवस्था की गई है क्योंकि दो-दो प्रदेशों के मुख्य मंत्री उत्रप्रदेश के योगी आदित्तनात और उत्राकंड के त्रिविंदर सिंग रावत इसके अलावा कई केंद्रिय मंत्री हैं खुद ग्रह मंतरी राजनास सिंग आ रहे हैं तो ऐसे में तमाम जो तयारियां हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पूर प्रधान मंतरी अटल वियारी वाजपेई जी की जो अस्तियों का विसर्जन होना है उसके लिए तमाम तरह की जो तयारियां है वो यहाँ पर कर ल इंसान किसी शक्सियत का जीवन ही उसका संदेश बन जाए तो जाहिर तौर पर लोगों में इस तरीके से शद्धा का भाव तो आएगा ही जो हम देख पा रहें इन तस्वीरों में अभी एक बिराट व्यक्तित्य थे क्योंकि अभी हम धार्मिक करते हैं और अस्तिक अलस लेके जाया जा रहा है हरकी पैड़ी में और अस्तिप्रवा का समय चल रहा है हम उस पर भी चर्चा कर रहे हैं लेकिन आपने बहुत अच्छी बात कही है अटल जी जो थे ना अपने आलोचकूं से कभी नाराज नहीं होते थे वो कहते थे निंदक नेड़े राखिये आगन कुटी छबाए बिन पानी साबुन विना निर्मल करें सुभाव और वो एक चीज और कहा कर सकते थे अपने आलोचकूं से निंदकूं से अगर जो वही घबराता है जो उसका पृति उत्तर देना नहीं जानता है और जो अपने को निर्मल करके निखारना नहीं जानता है जल में कमल के तरह जल के नीचे कीचड़ भी होता है और तब कमल जो विकशित होता है अश्टडल वो उसके उपर फिर उसमें भरमर भी उसमें से सहद ले मैं निवेदन और करना चाहूंगा अब हम अस्थि प्रवा की और की विदी पर देख रहे हैं देखे यहां पर अब आप बता रहे थे हमारे संबादाता भाई भी वहां से बता रहे थे इतनी जनता जो वहां खड़ी है वो अस्थियों को नमन करने के लिए नहीं अटल जी की मुक्ति के लिए मैं दुबारा आपके पास आऊ उससे पहले जरा अंकित के पास चल लेते हर की पैड़ी से हमारे साथ अंकित गुपता जुड़ चुके हैं अंकित जिस तरीके से नारे वहां पर सुनाई पड़े हैं भारत माता की जैवंदे मात्रम ऐसा लग रहा है कि यहां पर यहीं पर जो होगा अस्थी विसर्जन ये गंगा जी का मंदिर है और उसी के ठीक पास में अस्थी विसर्जन किया जाएगा अटल जी का देख सकते हैं कि सुभा से यहां तैयर यहां की गई थी और दूसरी तस्वीर आपको रिखाना चाहूंगा उसके ठीक सामन किस तरीके से लोग जुटे हुए हैं यह वो लोग हैं जो हो सकता है यहां पर गंगा इसनान के लिए हो यह वो लोग हैं जो हो सकता है घूमने फेने के लिए हो लेकिन जैसे उनको जानकारी मिली है कि अटल जी का अस्थी कलश अस्थी विसर्जन यहां पर होगा तो उसके बाद में सुबा से ही लोग जुटे हुए हैं हला कि सुरक्षा कर्मियों के लिए भी एक बड़ी चुनौती है क्योंकि यहां पर जो लोग पहुंच रहे हैं वो रोजाना की तरह ही पहुंच रहे थे लेकिन आज क्योंकि खास इंतिजाम किया गया है सामने यह गंगा जी का म कई जिगहों पर इसनान लोग कर सकते हैं गंगा में कही पर भी इसनान कर सकते हैं लेकिन इस ब्रहम कुंट की अलगी मानिता है और कहा जाता है कि आमरेत की बूंदे यहां पर छलकी थी बिलकुल बिलकुल अंकित मैं आपके पास दुबारा लोटू से पहले विकास भदौरिया करूख खल लेते हमारे साथ विकास जुड़ चुके हैं विकास कहां पर इस वक्त आप मौजूद हैं क्या देख पा रहे हैं यह देखे मैं हरकी पहली शेत्र में हूँ और ठीक उस सदक्स और जो विजेपी अध्यक्षामत अमेच शाह राजनात सिंग्ग दो राजयों के मुक्मंतित रिवेन सिंग रावात योगी आजनात बोट रक्सों तर रहे हैं और अस्तिकलास अब इसी मार्क से दीरे दीरे आप तस्वीरों में देख सकते हैं वहां पर रावत पेत्र में जहां पर गंगा सभा ने शद्धानजली सभा का आयोजन किया है तो यह देखिए आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे कि रंजन भट्टाचार यह हाथों में तलस लिखें उनके साथ उनकी बेटी निहारिका है वो आगे की तरह बढ़ रहे हैं बगल में अनूप मिश्रा है जो कि भांजे अटल व्यारी वाजपई के और यह देखिए अस्तिकलश लेकर यह घाट में हरकी पेड़ी घाट में प्रवेश कर रहे हैं सबसे पहले जो गंगा सभा है उसके उसने यहां पर सद्धानजली सभा का आयोजन किया है सद्धानजली सभा हो और उसके बाद सद्धानजली सभा के बाद ब्रह्मकुंड में अस्तिर सर्जन का कारेकरम की शुरूआत होगी तो यह देखिए अब तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे प्रण्जन भटाचार उनकी पत्नी नमिटा वह हाथों में कलश लेकर अटल जी के बे सद्धानजली सभा का आयोजन किया उसतरह बढ़ रहे हैं मुक्ष पीछे मंत्री उत्राखन की त्रविन सिंह रावत हैं उनके पीछे अनूप मिश्रा है अनूप मिश्रा के तुकि भांजय अटल व्यारी वाचपई के और तमाम जो इस्थानिये लिट्वत है वह यहां प चुके हैं दंग्रा सभा के पंडाल में पहुचने के बाद हैं यहां पर सभाच अस्थी विसरजन का कारिक्रम करवाएंगे और ठीक नीचे की तरफ में आपको तस्वीरों में दिखाता हूँ जो जगे ब्रह्मकुन की जहां पर अटल जी का अस्थी अच्थी विसर्जन के लिए ब्रह्भभुण में और यहां तस्वीरों में आपको दिखाता हूं कि सभागा दो और सभाट के बाद सीधे ये ब्रहम्मकुंद के इस इस थल पर पहूँचेंगे अरकी प्रहिडी में यह ब्रहम्मकुंद जहां पर अस्थी विसर्जन का का दो होगा वहाँ पर आपको वाजपरी परिवार के पंडा अखिलेश दिखाई दे रहा है जो कि पूजा अर्चना कराएंगे जो सुनातन धर्म में विधी विधान है जिसमें कर्म पुराण और संख स्मृति के तमाम स्लोकों का गीता के स्लोकों का उचारण होगा तकि इमृत आत्मा को शांती मिले अस्ति Dafisation के बाद जर्ण में कि चकर वो टूट अए जो出क है जो की मोक्ष का मार्व दिखाता है और इसलिए अकि हरकी पैड़ी शेत्र को हडिदवार यहिंद की स्वर्ण का द्वार कि और जाने का द्वार उसका सब्सक्रिट इस्ताना यहां पर जिन मित्ज रोटा है व्होण तूप जाता है इसे मोक्ष के मार की और मनसु जन्द मुक्टियू के चक्र से अलग होकर मुक्ति और मोक्ष की तरफ बढ़ जाता है ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे